So hello guys welcome back to the channel कैसे हो आप सब? बढ़िया। तो गाइस आज के वीडियो में हमारे पास है philips का ये ब्रांड न्यू ईयरफोन ये है philips का T A E one one three six बहुत ही लंबा नाम है, लेकिन ये बहुत ही बजट वाले प्राइस में ये आता है। सो, आज के वीडियो में हम लोग करने वाले हैं इस ईयरफोन का डिटेल टेस्टिंग जहां हम चेक करेंगे इसका साउंड क्वालिटी कैसा है बेस कैसा है ट्रेबल कैसा है बिल्ड क्वालिटी कैसा है कॉल क्वालिटी कैसा है। मतलब सारी चीज़ों को हम लोग बिल्कुल डिटेल में टेस्टिंग करेंगे एंड ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है। तो जो भी मैं आपको रिव्यू दूंगा वो बिल्कुल जेन्युइन रिव्यू दूंगा। एंड अगर ये ईयरफोन मेरे को अच्छा लगता है तो मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका बाइंग लिंक दे दूंगा। आप लिंक पे क्लिक करके इसको अच्छे खासे डिस्काउंटेड प्राइस में आप खरीद पाओगे। एंड वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सो ये रहा हमारे ईयरफोन का बॉक्स। ये कुछ इस तरह के बॉक्स पैकेजिंग में हमारे पास आता है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको philips की ब्रांडिंग देखने को मिलेगी। रिच बेस आपको यहाँ पे मिलने वाला है, ऐसा यहाँ पे इन्होंने क्लेम करा है। तो इसको तो हम लोग बिल्कुल अच्छी तरह से टेस्ट करेंगे। यहाँ पे इसके बारे में कुछ लिखा हुआ जैसे कि क्लियर साउंड यहाँ पे आपको मिलेगा, कंफर्टेबल फिट मिलेगा, माइक्रोफोन है, तो ये सारी चीज़ तो ऑब्वियसली हम यहाँ पे चेक करने वाले हैं। और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो हालांकि ये बहुत छोटा छोटा लिखा हुआ है, इसका जो एमआरपी है वो सिक्स नाइन्टी नाइन रुपीज़ का है। लेकिन जैसा कि मैंने आपको कहा कि लिंक मैं आपको दे दूंगा, उसमें आपको अच्छा खासा डिस्काउंटेड प्राइस में ये आपको मिल जाएगा। और वही अगर आप पीछे देखोगे तो यहाँ पर भी इसके कुछ फीचर्स के बारे में दिया हुआ है और यहाँ पर इनका मॉडल नंबर दिया हुआ है। अब चलो जल्दी से इस ईयरफोन को हम यहाँ पे ओपन करके जो हमारा ईयरफोन है उसको भी बाहर निकाल लेते हैं। तो बॉक्स को हम लोग यहाँ पे ओपन कर लेते हैं। तो भैया थोड़ा सा थोड़ा सा रूडली ओपन कर लेते हैं, because थोड़ा स्लोली करेंगे तो टाइम ज़्यादा लग जाएगा। तो ये रहा हमारा बॉक्स ओपन हो चुका है एंड ये रहा हमारा ईयरफोन। यहाँ पे हमने ब्लैक कलर में इसको ऑर्डर करा हुआ है और भी कलर्स इसके अवेलेबल हैं, तो यहाँ पे आप देख सकते हो। एंड अगर हम इसके फर्स्ट इंप्रेशन की बात करें, because हम लोग हर सारे अपने ईयरफोन्स में फर्स्ट इंप्रेशन की बात ज़रूर करते हैं, तो अगर इसके फर्स्ट इंप्रेशन की बात करें तो इसका जो टच फील है एंड जो ये दिखने में है ना, बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम लग रहा है। मतलब जो क्वालिटी है वो अभी तक तो बहुत अच्छी लग रही है। इनफैक्ट अगर हम इस वायर की बात करें तो वायर भी थोड़ा सा थिक है, मतलब बिल्ड क्वालिटी तो नो डाउट बहुत ज़्यादा अच्छी है। एंड यहाँ पर भी अगर आप देखोगे ना तो यहाँ पर भी जो इन्होंने कनेक्शन डाला हुआ है वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग डाला हुआ है, जिसके कारण यहाँ पे ब्रेकरेज का इशू तो मेरे को नहीं लगता है होने वाला है। एंड यहाँ पर अगर आप ईयरफोन में भी देखोगे तो यहाँ पे ब्लैक में यहाँ पे आपको सिल्वर टच का इन्होंने फिनिश डाला हुआ है, तो जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है। एंड यहाँ पर आपको ग्लॉसी फिनिश देखने को मिलेगा एंड बहुत ही अच्छा फील दे रहा है, मतलब टच करने में तो बहुत अच्छा लग रहा है। एंड ये है इसका कंट्रोलर। एंड कंट्रोलर में जो क्लिक है ये भी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, मतलब बहुत सारे ईयरफोन में जो क्लिक होता है वो बहुत लूज टाइप होता है, यहाँ पे इसका क्लिक भी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। और यहाँ पे आप इसका क्लिक से आप इसका कॉल रिसीव कर सकते हो, कॉल डिस्कनेक्ट कर सकते हो। एंड ईयरफोन में भी अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको philips की ब्रांडिंग देखने को मिलेगी। एंड जो ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी है इसका बहुत ज़्यादा अच्छा है। अब इस तरह बॉक्स के अंदर हमें और क्या मिलता है वो भी चेक कर लेते हैं। तो बॉक्स के अंदर जो अगली चीज़ आपको मिलेगी वो है इसके एक्स्ट्रा ईयर टिप्स। तो यहाँ पे आपको दो पेयर एक्स्ट्रा ईयर टिप्स मिलने वाले हैं, ये देख लो।
ये भी बिल्कुल डिफरेंट डिफरेंट साइज़ के हैं। एक साइज़ ऑलरेडी इसमें लगा हुआ है, दो अलग अलग साइज़ के आपको ईयर टिप्स मिलते हैं। मतलब जो भी आपके ईयर का साइज़ हो उसका उस हिसाब से आप ईयर टिप्स लगा सकते हो। चेंज करना बहुत सिंपल होता है, सिंपली आपको पकड़ के इसको ओपन कर देना है और जो भी साइज़ आपको कन्वीनियंट लगता है आप उस साइज़ को ऐसे करके यहाँ पे फिट कर सकते हो और अपने हिसाब से आप इसको यूज़ कर सकते हो। साथ ही यहाँ पे आपको मिलता है ये छोटा सा पेपर जिसमें इसके वारंटी के बारे में दिया हुआ है और इसके जो कंट्रोलर है, ये जो कंट्रोलर है इसके बारे में, इसके फीचर्स के बारे में भी दिया हुआ है। तो यहाँ पे इस ईयरफोन में आपको सिक्स मंथ्स की वारंटी मिलती है, ये भी आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। तो सारी चीज़ों को हम यहाँ पे साइड कर लेते हैं एंड अब हमें यहाँ पे क्या करना है, अब मैं इस ईयरफोन को अच्छी तरह से यूज़ करता हूँ थोड़े टाइम के लिए और उसके बाद मैं आपको इसके बारे में डिटेल में बताऊंगा कि भैया इसका साउंड क्वालिटी वगैरह कैसा है, कंफर्टेबल है या नहीं। तो जल्दी से सारी चीज़ों को हम यहाँ पे टेस्ट कर लेते हैं। अब तीन घंटे तक इसको अच्छी तरह से टेस्ट कर लेने के बाद अब रिजल्ट का टाइम आता है। तो सबसे पहले अगर हम इसके बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो जैसे कि मैंने आपको बताया इसका जो बिल्ड क्वालिटी है वो बहुत ही ज़्यादा सही है और इनफैक्ट जो इसका जो लुक है वो भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। मतलब थोड़ा डिफरेंट लुक यहाँ पे आपको देखने को मिलता है एंड ये बहुत ज़्यादा लाइट वेटेड है। तो अगर आप ज़्यादा देर तक लगा करके भी रखोगे ना तो आपको हल्का सा भी डिस्कम्फर्ट यहाँ पे फील नहीं होने वाला है। साथ ही अगर हम इसकी यहाँ पे फिटिंग की यहाँ पे हम बात करें तो एक बार आप इसको कान में अच्छी तरह से लगा लोगे ना, उसके बाद चाहे आप एक्सरसाइज करो, आप दौड़ने के लिए जाओ, कुछ भी करोगे ना तो ये आपके कान में अच्छी तरह से ये फिट रहेंगे। एक बार मैं आपको डेमो भी दिखा देता हूँ। मतलब इसको लगाने के बाद इतने ज़ोर से मैं गर्दन हिला भी रहा हूँ ना तो बता गर्दन में पटाखे की आवाज़ आ गई, लेकिन ये आपके कान से बिल्कुल भी नहीं निकलने वाले हैं। तो बिल्ड क्वालिटी को अगर हम यहाँ पे मार्क्स दें तो बिल्ड क्वालिटी में 10 में से 9.5 इसको हम आराम से दे सकते हैं। नेक्स्ट जो चीज़ यहाँ पे हमने चेक करी है वो है इसका कॉल क्वालिटी एंड उसको चेक करने के लिए मैंने टोटल चार लोगों को कॉल किया बिल्कुल डिफरेंट डिफरेंट लोकेशंस में एंड जो चारों कॉल थे वो बहुत ही ज़्यादा क्लियर थे। मतलब सामने वाले को भी कॉल बिल्कुल क्लियर सुनाई दे रही थी और हमने यहाँ पे जो उनकी बात सुने वो भी बहुत ज़्यादा क्लियर था। तो कॉल क्वालिटी भी बिल्कुल अच्छी है। साथ ही अगर हम यहाँ पे गेमिंग की यहाँ पे बात करें तो गेमिंग के लिए भी अगर आप इसको लेना चाहते हो तो नो डाउट गेमिंग के लिए भी आप इसको डेफिनेटली कंसिडर कर सकते हो, बिकॉज गेमिंग में भी आपको कोई लैग देखने को नहीं मिलेगा। हालांकि मैं सजेस्ट करूंगा अगर आप प्रोफेशनल गेमिंग करते हो तो आप थोड़ा सा हाई एंड पे चले जाओ, लेकिन अगर आपका नॉर्मल गेमिंग के लिए आप लेना चाह रहे हो तो नॉर्मल गेमिंग के लिए भी ये बहुत ज़्यादा सही है। तो अगर हम यहाँ पे इसे कॉल क्वालिटी की बात करें तो 10 में से 10 हम देंगे। गेमिंग के लिए अगर हम यहाँ पे बात करें तो 10 में से 9 देंगे, बिकॉज ये प्रोफेशनल गेमिंग के लिए नहीं है, इसलिए एक मार्क्स हमने यहाँ पे काटा है, 9 मार्क्स हमने यहाँ पे दिया है, बिकॉज नॉर्मल गेमिंग भी आप आराम से अच्छे से कर लेते हो। अब बात करते हैं फाइनली जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज जिसके लिए आप ये वीडियो देख रहे हो कि भैया अगर हम गाने सुनेंगे तो साउंड क्वालिटी कैसे आने वाला है। तो वोकल्स इसके नो डाउट बहुत ज़्यादा क्लियर हैं, बहुत प्रीमियम जो गाने आपको सुनेंगे, जो वर्डिंग्स आपको वोकल्स आपको बहुत क्लियर सुनाई देंगे।
ट्रेबल भी यहाँ पे बहुत ही सही है, मतलब ट्रेबल को अगर हम सिर्फ मार्किंग दे तो 10 में से साढ़े नौ हम आराम से दे सकते हैं। बेस यहाँ पे जो इन्होंने रिच बेस लिखा है ना, इसमें मेरे को थोड़ी सी दिक्कत है बिकॉज मेरा थोड़ा एक्सपेक्टेशन था वो थोड़ा सा ज़्यादा हो गया था यहाँ पे पढ़ करके रिच बेस। तो बेस को मैं यहाँ पे इनके लिखावट के कारण मैं मार्क्स काटूंगा बिकॉज इतना ज़्यादा रिच बेस भी नहीं था। तो बेस को यहाँ पे अगर मैं मार्किंग दूंगा तो मैं 10 में से साढ़े आठ दूंगा बिकॉज यहाँ पे रिच बेस लिखा था ना, तो उतना रिच मेरे को नहीं मिला टू बी वेरी ऑनेस्ट। हालांकि बहुत ही सही बेस था लेकिन एक्सपेक्टेशन थोड़ा सा ज़्यादा मेरा बढ़ गया था। तो साउंड क्वालिटी की यहाँ पे हम बात करें ना, इनफैक्ट जो लोज एंड हाइज भी थे ना वो भी बहुत ज़्यादा अच्छे थे इनमें, तो कोई दिक्कत नहीं है। खाली जो बेस में मेरे को हल्का सा थोड़ा सा मिसिंग लगा बिकॉज मैं बेस लवर हूँ। अगर आप बेस लवर नहीं हो तो नो डाउट ये बहुत ज़्यादा अच्छा होने वाला है। अगर आप बहुत ज़्यादा बेस सुनना पसंद करते हो तो थोड़ा सा आपको यहाँ पे डिसअपॉइंट होना पड़ सकता है। ओवरऑल अगर हम साउंड क्वालिटी की बात करें तो मैं इसको 10 में से 9 का मार्क्स दूंगा साउंड क्वालिटी के चीज़ पे। एंड अगर टू बी वेरी ऑनेस्ट अगर हम इसको ओवरऑल मार्किंग दे तो मैं इस ईयरफोन को 10 में से 9 ईजिली दूंगा बिकॉज जो ईयरफोन है वो बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम है, बिल्ड क्वालिटी बहुत ज़्यादा अच्छी है, साउंड क्वालिटी भी बहुत ज़्यादा अच्छी है। तो नो डाउट आप इस ईयरफोन को डेफिनेटली लेना कंसिडर कर सकते हो। तो अगर आप इसको लेना चाहते हो तो इसका बाइंग लिंक मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप लिंक पे क्लिक करके इसको अच्छे खासा डिस्काउंटेड प्राइस में खरीद सकते हो। एंड ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, तो भैया जो भी मैंने आपको बताया वो बिल्कुल जेन्युइन बताया है। तो उम्मीद करते हैं वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक जरूर करिएगा, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। जल्दी मिलते हैं ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए कीप Shopping.